आज हमारा फ़र्स्ट फ़र्स्ट प्रोटोकॉल है दोस्तों किलॉइड का। जब हम अब किलॉइड की बात करते हैं तो बहुत सारे लोग बोलते हैं किलॉइड ठीक नहीं होता, लेकिन हमारे ग्रुप में कई ऐसे प्रूवर हैं जिन्होंने कह दिया नहीं किलॉइड क्यूर होता है within one and half month, इससे ज़्यादा समय नहीं लगता हमारे ग्रुप में, ठीक है। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि हम लोगों ने दोस्तों यहाँ पर प्रैक्टिकल अप्रोच किया है, ठीक है। हमने प्रैक्टिकली यहाँ पर किया है और मेडिसिन को देकर पेशेंट्स को रिक्वायरमेंट को दूर किया है दोस्तों, ठीक है। याद रखिएगा, जब स्किन, अब चूँकि ये स्किन से रिलेटेड डिसीज है, स्किन जब इंजूर्ड हो जाता है जिसके कारण किसी भी प्रकार से भारी प्रेशर अगर स्किन के ऊपर पड़ता है, जब फाइब्रस टिश्यू वहाँ पर डेवलप होना चाहते हैं तो इन्फ्लामेशन में पड़ेंगे, फाइब्रस टिश्यू कैसे डेवलप होते हैं आज पढ़ना है हमको दोस्तों। तो जब यहाँ पर किसी कारणवश फाइब्रस टिश्यू का निर्माण होता है जिसे हम स्कार टिश्यू कहते हैं दोस्तों, स्कार टिश्यू का जब डेवलपमेंट होता है जो वाउंड के ऊपर दोस्तों बनता है, ठीक है, वाउंड के ऊपर ही बनेगा ताकि दोस्तों वाउंड का रिपेयर हो सके, इंजुरी का वहाँ पर प्रोटेक्शन हो सके। कुछ केसेस में स्कार टिश्यू दोस्तों वहाँ पर एक्सेसिवली ग्रो करता है, बहुत ही ज्यादा ग्रो करता है और वहाँ पर स्मूथ हार्ड ग्रोथ का फॉर्मेशन करता है जिसको हम बोलते हैं किलॉइड्स, ठीक है। किलॉइड्स ओरिजिनल वाउंड की तुलना में बहुत ज्यादा लार्जर होता है दोस्तों, ये याद रखिएगा। ये ज्यादातर आपको चेस्ट में नजर आएगा, ज्यादातर आपको शोल्डर में नजर आएगा, ज्यादातर आपको दोस्तों स्पेशली अगर आप देखोगे स्कार टिश्यू जब आपको हर जगह नजर आ रहा है तो ज्यादातर अगर आपको क्लिनिकली आप टेबल प्रैक्टिस की बात करते हो, चेस्ट में आप देखो छोटे छोटे गठान का इलाजमेंट होकर बम्प बन जाता है, लंप बन जाता है, ठीक है, उसी को हम बोलते हैं। शोल्डर में देख लो आप बन जाएगा, ईयर लोब्स कान में देख लो बन जाएगा, ठीक है, चीक्स पे देखो, गाल के लेवल पर देखो बन जाएगा। यदि भी किलॉइड्स बॉडी के किसी भी पार्ट को प्रभावित कर सकता है, यदि आप मेडिकल प्रैक्टिस में जाने तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि किलॉइड्स हेल्थ के लिए हार्मफुल नहीं होता है, ये केवल कॉस्मेटिक इफेक्ट रखता है, इसलिए कॉस्मेटिक कंसर्न यहाँ पर क्रिएट करता है, वो बुरा लगता है, आपको लगता है अरे यार ये क्या चीज है, साला बेकार लग रहा है, ठीक है, यही कंडीशन है किलॉइड्स की, बाकी इससे कोई हार्मफुल इफेक्ट आपकी बॉडी के लेवल पर देखने को नहीं मिलता है, याद रखिएगा दोस्तों। यही कारण है जब टेबल प्रैक्टिस में कोई पेशेंट आता है और किलॉइड्स के लेवल पर आता है, हमें वहाँ पर कभी भी कंपैरिजन नहीं करना, चला जा, हम देते हैं मेडिसिन, ठीक है। आपको केवल इतना याद रखना है, अकॉर्डिंग टू प्रोटोकॉल चेंज होता है, एस थ्री सी थ्री या S five C five, old हो तो S three C three, new हो तो एस फाइव सी फाइव, ठीक है, याद रखिएगा। बहुत से प्रकार की स्किन इंजुरी किलॉइड स्कोरिंग को वहाँ पर कंटिन्यू करती है, यानी किलॉइड, जब आप किलॉइड स्कोरिंग देखेंगे तो बहुत सारी इंजुरी के लेवल पर आपको देखने को मिल जाएगा, आपकी टेबल प्रैक्टिस के लेवल पर देखने को मिलता है दोस्तों। तो आपको वहाँ पर सावधान रहना है, वहाँ पर अपनी प्रैक्टिस को इंप्रूव करना है दोस्तों।
जब भी कभी एकने होता है, ठीक है, एकने का स्कार जो होता है ना किलाइट्स के रूप में रह जाते हैं। याद रखिएगा, एकने के स्कार किलाइट्स के रूप में हो जाते हैं। तो सोचिए, ये आपको सीधा बता रहा है कि अगर सुपरफिशियल एक्ने होता है तो आप एस फाइव सी फाइव का उपयोग करते हो, यही प्रूफ हो जाता है। लेकिन अगर डीप में होता है, क्रॉनिक एक्ने के लेवल पर आता है, तब इंटरनल, ये एक्सटर्नल ज़रूर करिए, लेकिन इंटरनल आपको वहाँ पर दोस्तों एस थ्री सी थ्री का प्रोटोकॉल ए थ्री के साथ में देना ही पड़ेगा। यही कारण है जब बर्न्स होता है, जब जल जाता है कोई, और जलने के बाद देखो कितनी स्कारिंग होती है, बिल्कुल ऐसी स्किन खींची हुई रहती है, वो होता है आपका किलॉइड्स। उस किलॉइड्स को भी आप इसी एस थ्री सी थ्री के प्रोटोकॉल के साथ में ठीक कर सकते हो दोस्तों। जब आप चिकन पॉक्स के स्कार के बात करोगे, वो भी किलॉइड्स होता है, ठीक है। चिकन पॉक्स का भी स्कार किलॉइड्स के रूप में हमारे सामने आता है और वो इंडिकेट करता है दोस्तों। इसी प्रकार से अगर आप ईयर पियर्सिंग में जाते हो, मान लो आपने कान को छिदवा लिया और कान को छिदवाया तो उस कैरेक्टर में भी आपको नजर आएगा कि आपको किलाइट्स डेवलप हो जाएगा और यही किलाइट्स की इंडिकेशन आपको टेबल प्रैक्टिस में वहाँ पर देखने को मिलेगी दोस्तों। ये सारी छोटी छोटी प्रोसेसेस होती है जो हम लोगों को यहाँ पर टेबल प्रैक्टिस में दिखाती है कि हमारा डायग्नोसिस क्या, हम मॉडर्न साइंस की बात को अलग रख दें, हम ईएच की बात करें दोस्तों। स्क्रैचेस आती है, आप जब स्क्रैच कर देते हो और स्क्रैच करने के बाद देखते हो कुछ समय के बाद एकदम हार्ड टिश्यू का डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है, वो क्या है, ठीक है, वो है किलॉइड्स, ठीक है। सर्जिकल इंसिजन साइट, जहाँ पर सर्जरी की जाती है और सर्जरी करने के बाद में वहाँ देखो एकदम कड़क, एकदम हार्ड किलॉइड्स डेवलप हो जाते हैं, ठीक है। वैक्सीनेशन साइट्स, जहाँ पर वैक्सीनेशन किया जाता है, आप देखो वहाँ पर जो है एकदम टिपिकल हार्ड लंप डेवलप होता है, जो क्लियरली इंडिकेट करता है कि हाँ साहब ये किलॉइड्स डेवलप हो चुका है, ठीक है। आपको केवल इतना याद रखना है, keloids is a lumpy character due to skin irritation, बस इतना याद रख लेना, वो किलॉइड्स है। और किलॉइड्स को मेन और वुमन, ऐसा नहीं है कि कोई स्पेसिफिक है, दोनों इक्वली किलॉइड स्कार से इफेक्टेड होते हैं दोस्तों। यही कारण है पीपुल जिसकी डार्कली पिगमेंटेड स्किन होती है, जो व्यक्ति सांवले होते हैं, डार्क कलर के होते हैं, उन लोगों में दोस्तों डार्क कलर की पिगमेंटेड स्किन पाई जाती है, जैसे कि अफ्रीकन अमेरिकन में, ठीक है। किलॉइड्स होने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं इन लोगों में, बहुत ज्यादा किलॉइड्स देखा जाता है। अन्य रिस्क फैक्टर जो किलॉइड फॉर्मेशन के साथ एसोसिएटेड होते हैं दोस्तों, बहुत सारे होते हैं। एशियन कंट्रीज के लोगों में सबसे ज्यादा पाया जाता है, याद रखिएगा, अगर अफ्रीकन अमेरिकन को छोड़ दिया जाए दोस्तों। जितनी लैतिनी वंश के लोग होते हैं उनमें किलॉइड्स प्रॉम्प्टली पाया जाता है। गर्भवती जो प्रेग्नेंट लेडीज होती है उनमें सबसे ज्यादा पाया जाता है। थर्टी ईयर से ऊपर के यंगर लोगों में आजकल बहुत कॉमन रूप से दोस्तों किलाइट्स देखा जा रहा है। यदि आप रिस्क फैक्टर की बात करते हो जिनमें किलाइट डेवलप होता है दोस्तों, तो पेशेंट को आपको याद रखना, अगर उसने पियर्सिंग कराया हो।
अननेसेसरी सर्जरीज कराई हो, टट्टूज बॉडी के लेवल पर टट्टूज बनवाए हो, उन लोगों में बहुत ज्यादा किलॉइड्स देखने को मिलता है दोस्तों। किलॉइड्स सोरियोसिस का साथ बहुत पुराना है दोस्तों, याद रखिएगा किलॉइड्स और सोरियोसिस का एक साथ होना बहुत ही रेयर होता है, याद रखना साथ पुराना है लेकिन याद रखना बहुत रेयर होता है, लेकिन एक बार जब हो जाएगा साथ में तो आप मान करिएगा दोस्तों बहुत डेंजरस कंडीशन होती है, उसका सर्वाइव करना भी मुश्किल हो जाता है, याद रखिएगा। इसलिए सोरोसिस एक अलग कैरेक्टर है, किलॉइड्स एक अलग कैरेक्टर है। कई लोगों ने पिछली बार भी कॉम्प्लिकेशन पूछा था कि सर ऐसा अगर ऐसा हो तो क्या होगा, तो दोस्तों पहली बात तो दोनों साथ में नहीं होगा, बहुत रेयर, हजारों लाखों में एक होगा, लेकिन जिसको हो जाएगा उसको फिर कोई बचा नहीं सकता, क्योंकि ये एक तरह से अपवाद होता है, दोनों अपोजिट कैरेक्टर में डेवलप होते हैं। इसीलिए याद रखिएगा दोस्तों, जब भी किलॉइड्स के सिम्टम डेवलप होते हैं, keloid स्कार टिश्यू की ओवर ग्रोथ से उत्पन्न होता है। जो भी स्कार टिश्यू, अब आप इन्फ्लामेशन पढ़ रहे हो अभी, ठीक है, इन्फ्लामेशन में मैं आपको बताऊंगा कि स्कार टिश्यू कैसे बनता है, ठीक है, आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा मुझे कैसे हील करना है किलॉइड्स को, ठीक है, इसलिए मैंने चैप्टर रखा है आज किलॉइड्स। किलॉइड्स का स्कार टिश्यू के रूप में वहां पर जब डेवलपमेंट होता है उसका परिवर्तित रूप ही किलॉइड्स होता है, यानी प्रीवियस स्किन इंजुरी होने के साइड में आपको टिपिकल सिम्टम वहां पर डेवलप होते नजर आते हैं दोस्तों। तो जो किलॉइड्स के सिम्टम होंगे क्या है भाई, कैसे हम जानेंगे? एक लोकलाइज एरिया है जो कि रेड हो गया, पिंक हो गया, फ्लेश कलर का हो गया, आपको अलग ही दिख रहा है कि ये उभरा हुआ लंप या बम्प का आकार डेवलप हो रहा है। स्किन का एक लंपी या रिज एरिया जो कि यूजुअली रेज्ड होता है, यानी आपकी ये स्किन है, इस स्किन के ऊपर इस प्रकार से ये एरिया डेवलप हो गया, ठीक है, ये लंपी रिज्ड एरिया जो यहाँ स्किन से इस प्रकार से वहां पर दोस्तों डेवलप होता है ऊपर की तरफ, ठीक है। स्किन का एक ईची पेच हो जाना, वो एरिया जो डेवलप हो रहा है बहुत ज्यादा ईचिंग करता है, ठीक है, ईचिंग हो जाना, और जितना ईचिंग करोगे उतना हार्ड लंप या बम्प या उभरा हुआ रिच डेवलप होता चला जाएगा। यानी एक एरिया जो लगातार लार्जर ग्रो करता है जिसके साथ उस समय स्कार टिश्यू भी पाया जाएगा, ठीक है। आपने स्क्रैच करा खूब तो वो डेड टिश्यू में कन्वर्ट हो गया, अब डेड टिश्यू में हो गया तो इन्फ्लामेशन हो गया, अब इन्फ्लामेशन वहां नेक्रोसिस, रिपेयर, ग्रोथ और फाइब्रोसिस के रूप में कन्वर्ट होगा और वहां पर स्कार टिश्यू का निर्माण करेगा दोस्तों। यही कारण है, आपको केवल याद रखना है दोस्तों, जब आप किसी भी लेवल पर जाते हो किलॉइड्स स्कार ओरिजिनल वाउंड की तुलना में बहुत ज्यादा लार्जर होगा। वाउंड छोटा सा है लेकिन किलॉइड्स फेल कर उसके ऊपर सप्रेस कर जाएगा और सप्रेस करने के कारण अपना स्ट्रक्चर लगभग डेढ़ गुना ज्यादा उसके ऊपर क्रिएट करता है। इसीलिए दोस्तों इसमें वीक्स या मंथ्स लग जाते हैं डेवलप होने में। और अगर उसी समय जब आप इस प्रकार का ट्रीटमेंट करा रहे हो कि भाई यहाँ पर इस प्रकार का डेवलपमेंट हो रहा है स्कार का, उसी फुली डेवलपमेंट स्टेज में जब keloid स्कार वहाँ पर ईची हो सकते हैं, उसी समय अगर आप ट्रीटमेंट करते हैं तो आप न केवल स्कार की ग्रोथ को रिड्यूस कर सकते हैं, इवन उसको तुरंत क्योर कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन ये सामान्यतः हार्मफुल नहीं होते, इसलिए कई पेशेंट्स डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। जब बहुत ज्यादा रोग बढ़ जाता है, जब बहुत ज्यादा वो अनईजीनेस फील करता है, तब डॉक्टर के पास दौड़ता है दोस्तों। यानी हमारी हेल्थ के लिए पेशेंट को डिस्कम्फर्ट फील या महसूस होना ये कॉमन होता है और यही एक्सपीरियंसेस हमको टेबल प्रैक्टिस में मिलते हैं दोस्तों। जितनी भी टेंडरनेस होगा, इरिटेटिंग क्लॉथिंग, यानी आप जब कोई कपड़े पहनोगे उसमें रगड़ करेगा तो इरिटेट करेगा दोस्तों, या अन्य प्रकार के फ्रिक्शन के पॉसिबिलिटी होती है, यानी रगड़ लगना होता है दोस्तों। बहुत रेयर इंस्टेंट में पूरी बॉडी की लार्ज एरिया पर keloid की स्कारिंग एक्सपीरियंसेस हो सकती है। छोटे छोटे एरियाज होते हैं बॉडी में जहां पर ये इफेक्ट होता है। बहुत रेयर केसेस में हजारों लाखों में एक आध मिलता है जिसमें पूरी बॉडी पर आपको एक्सपीरियंसेस होगा दोस्तों। ऐसा तब होता है जब hard and tight scar tissue develop होता है, जो बॉडी का मूवमेंट जो होता है रिस्ट्रिक्ट कर देता है। इसीलिए जब हार्ड होगा इसी कारण से बॉडी के डिफरेंट एरिया को अफेक्टेड करेगा और उसमें मूवमेंट रिस्ट्रिक्टेड होकर पूरी बॉडी में दोस्तों उसका अफेक्शन डेवलप होगा, तब वहां पर आपको किलॉइड्स की जो कंडीशन होती है वो देखने को मिलती है। किलॉइड्स प्राय कॉस्मेटिक कंसर्न के साथ होता है दोस्तों, बजाय हेल्थ के। हेल्थ से कोई लेना देना नहीं होता है दोस्तों। इसलिए पेशेंट को ही बुरा लगता है कि जब यदि keloid बहुत लार्जर हो गया या ये कहें हाईली विजिबल लोकेशन के हो, जैसे कि वहां पर ईयर लोब, फेस पर, तो और ज्यादा बुरा लगता है दोस्तों। सन एक्सपोजर या टेनिंग के कारण इसका टिश्यू का जो डिसऑर्डर डिसकलर होता है, डिसऑर्डर डिसकलर होता है दोस्तों, वो वहां पर डेवलप होता है, जिसके कारण जो सराउंडिंग स्किन है उसकी तुलना में आपकी स्किन जो होती है स्लाइटली डार्कर, यानी और ज्यादा डार्क हो जाती है। जब ये होती है दोस्तों तो keloid वहां क्लियरली इंडिकेट होता है कि ये keloid जैसे कंडीशन है, कुछ स्कार टिश्यू वहां पर लंप के रूप में बाहर निकला हुआ नजर आ रहा है। इसीलिए स्कार को कवर करके रखना पड़ता है बार बार। जब पेशेंट धूप में जाता है, जब डिसकलरेशन से उसको प्रिवेंट करने की कोशिश करता है तो वो बचता है, अन्यथा डिसकलरेशन वहां पर और ज्यादा होता चला जाएगा, डार्क से डार्कर होता चला जाएगा, जो उसकी स्किन में मैच नहीं करता। दोस्तों डायग्नोसिस करना बहुत ईजी है, हमें उसका कोई टेंशन नहीं है दोस्तों। जब आप डायग्नोसिस करते हो तो लोकेशन और स्कार के अपीयरेंस पर आप डायग्नोसिस को बेस करते हो। ये टिश्यू पर कैसी प्रोग्नोसिस करेगा ये आपके अनुभव पर डिपेंड करता है। आप कैसे प्रोटोकॉल सेलेक्ट करते हो, कौन सी मेडिसिन का प्रोटोकॉल आप दे रहे हो। आप देखो पेशेंट की फिजिकल एग्जामिनेशन करके, मेडिकल और पर्सनल हिस्ट्री देखकर दोस्तों आप अन्य डिसीज या कोई भी कंडीशन से इन कोऑर्डिनेशन करके डिफरेंशिएट कर सकते हो और अपने रूल आउट कर सकते हो ट्रीटमेंट को। इसीलिए मैंने आपको क्लियर बताया S three C three L one B G, ठीक है। अगर सिंगल प्रोटोकॉल देना बी हटा दो, S three C three L one G दे दो, लेकिन बी इसलिए इस्तेमाल किया जाता है, सबसे पहले उसके साइज जो होती है उसको बढ़ने से रोक दो। आप बी जी भी ले लेते हो।
डी सिक्स में भी ले सकते हो, थर्ड डाइल्यूशन में भी ले सकते हो, बहुत ब्रिलियंट रिजल्ट है दोस्तों। साथ में आपको जनरल टॉनिक में एस फाइव जी जरूर देना है दोस्तों, ठीक है। एस फाइव जी का दो मकसद होता है, जिसे मैंने यहाँ पर बताया आपको, ठीक है। एस फाइव जी दो तरह से काम करेगा। पहला काम करेगा दोस्तों, वहां पर जितना डिस्कलरेशन होता है उसको रोकेगा। दूसरा काम करता है अंदर से जो हीलिंग होती है फास्ट करके उसको वहां से वहीं का वहीं बाहर निकाल देता है, वहीं का वहीं रिड्यूस कर देता है। जो स्किन होती है उसको लूज करता है, इलास्टिसिटी को मेंटेन करता है, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और सुपरफिशियल लेयर को, जो एपिथेलियल के ग्रोथ होती है उस लेयर को मेंटेन करता है, जिसके कारण जब स्किन पढ़ेंगे आप देखेंगे इसकी कई लेयर्स होती है और उन लेयर्स के फंक्शंस के अकॉर्डिंग ये काम करता है। हम कहते हैं सुपरफिशियल में S five C five, deep में एस थ्री सी थ्री। यहाँ पर जो प्रॉब्लम शुरू होती है डीप से शुरू होती है, इसलिए हम यहाँ एस थ्री सी थ्री का उपयोग करते हैं। मेन प्रोटोकॉल हमारा ये होना चाहिए, लेकिन सुपरफिशियल डिस्कलरेशन को रोकना भी बहुत जरूरी है, इसलिए जनरल टॉनिक को आप डी फाइव या डी सिक्स बनाए, उसमें आप साथ में दोस्तों स्पेशली आप एस फाइव जी का इस्तेमाल करें, बहुत बढ़िया काम है। लेकिन यहाँ पर स्पेसिफिक होगा ऑर्गेनो बूस्टर सी थ्री या सी फाइव, ठीक है। ये ऑर्गेनो बूस्टर सी थ्री या सी फाइव जो स्ट्रक्चरल की एबनॉर्मलिटीज के ऊपर बना है, जहां पर सी थ्री काम करता है, जहां पर सी फाइव काम करता है, सारे कवर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू कंडीशन यदि ये प्रोटोकॉल को सपोर्ट करना है तो सी थ्री दे सकते हो, अगर आपको लग रहा नहीं ऊपर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है तो सी फाइव दे सकते हो, ठीक है। इसको डी सेवन में चला दो, आपका पेशेंट ठीक हो गया। A two S five C three G का डी फोर एक्सटर्नल अप्लाई करा दो, ठीक है। A two S five C three G का डी फोर में एक्सटर्नल अप्लाई करा दो, आपका पेशेंट रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। अगर आपने बढ़ने रोकना है और दोबारा ना हो, सी थ्री का वन थाउजेंड तीन डोज दे दीजिएगा, ओनली थ्री डोज, आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका पेशेंट लगभग लगभग एक या डेढ़ महीने के अंदर दोस्तों, अगर ज्यादा है हार्ड है तो थोड़ा समय लग सकता, लेकिन अगर हार्ड नहीं है तो जहां तक मैं उम्मीद समझता हूं हमारे ग्रुप में काफी ऐसे धुरंधर्स हैं जिन्होंने दो महीने, तीन महीने, चार महीने के अंतर्गत दोस्तों वहां पर कंप्लीटली क्योर के प्रोसेस को जनरेट किया है। काफी डॉक्टर्स हैं जिन्होंने यहाँ पर रिकवरी की स्टेट प्रोड्यूस की है दोस्तों। तो उम्मीद है आप लोगों को ये चीज समझ में आ गई होगी। ये वो प्रोसेस होती है जो टेबल प्रैक्टिस में डेली हम लोगों को किलॉइड्स के रूप में महीने में एक दो केस तो मुझे मिल ही जाते हैं दोस्तों, इसलिए परफेक्शन मेरा है आपका। अब जब भी आप इस प्रोटोकॉल को उपयोग करोगे आपको यहाँ पर दोस्तों टिपिकल रिजल्ट देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो ये था दोस्तों हमारा पहला डेमो किलॉइड्स। नेक्स्ट बात करते हैं, हम लोगों ने दूसरा स्टार्टिंग पॉइंट्स किया था। कल हमने एक्यूट इन्फ्लामेशन की पूरी प्रोसेस को समझ लिया था कि हमारी बॉडी में अगर एक्यूट इन्फ्लामेशन होगा तो हमें कैसे प्रोटोकॉल करना है। अब पहली बात, अभी तक हमने यहाँ पर केवल स्ट्रक्चरल पोटेंसीज को डायग्नोस किया था। आज हम यहाँ पर बात करते हैं फ़ंक्शंस की। अगर कहीं पर भी किसी ऑर्गन का डैमेज होना होता है तो ऑर्गन के प्रोटोकॉल्स डिपेंड करते हैं आपकी फंक्शनल मेडिसिन के ऊपर। आप वहाँ पर ऑर्गन्स का डिफ़ॉल्ट तो आपने तय कर लिया मुझे क्या देना है, लेकिन अगर फंक्शनल प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है आप कैसे देंगे? मान लो थ्रोट की प्रॉब्लम डेवलप हो रही है, बहुत ईजी है। मेटी जी ने तो सारे हथियार आपके सामने दे रखे हैं, बस आपको यूज़ करते नहीं आ रहे, ठीक है। आपको अगर मान लीजिए कोई कहता है कि मुझे थ्रोट में बार बार इन्फेक्शन हो रहा, बार बार आप देख रहे हो, थ्रोट का एग्जामिन कर रहे हो, पेन हो रहा, रेडनेस हो रहा, स्वेलिंग हो रहा, ओडिमा हो रहा, सारी कंडीशन हो रही, क्या करोगे? थ्रोट पे कौन सी मेडिसिन काम करती है? एस टू काम करती है, सी टू काम करती है, सी थर्टीन काम करती है। ये वो मेडिसिन है जो डायरेक्टली लिंक करती है दोस्तों आपके इसोफेगस से लगाकर पूरे थ्रोट के एरिया में। अब आप यहाँ पर कैरेक्टर देखिए कि इन्फ्लामेशन हो रहा तो गैस्ट्रिक रिफ्लेक्सेस के कारण हो रहा है, या फिर आप गरम गरम चीज़ें ज़्यादा खाते हो उसके कारण हो रहा है, या पान बीड़ी गुटखा तंबाकू का एसिड ज़्यादा ले रहे हो उसके कारण हो रहा। अगर कारण पे जाओगे तो अगर इसोफेगस रिलेटेड है तो S two C two main protocol, अगर पूरा थ्रोट इन्वॉल्वमेंट है तो सी थर्टीन सबसे बड़ा प्रोटोकॉल, ठीक है। अब आपको मैं बताता हूं एस फाइव सी फाइव तब देना जब आपको लगता है कि यहाँ के फंक्शनल, भाई यहाँ कोई सीलिया तो होते नहीं इसोफेगस में, आप डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ेंगे, यहाँ पर कोई सीलिया तो होते नहीं, ये तो ट्यूब नुमा स्ट्रक्चर होता है, और ट्यूब नुमा स्ट्रक्चर होने के कारण कोई भी चीज का जो यहाँ पर क्या होता है, केवल फ़ूड को यहाँ से स्टमक में डालने का काम होता है, ठीक है। आप जब गरम गरम चाय पीते हो, ठीक है, कई बार मुंह जल जाता है, तो आप बाहर निकालने के बाद क्या करते हो, बाहर नहीं निकालते और अंदर घुट जाते हो, ठीक है। अंदर घुट जाओगे तो आप सोचो आप कितना ज्यादा इरिटेट कर रहे हो, ठीक है, आप पूरे म्यूकस मेम्ब्रेन को इरिटेट कर रहे हो, ये कारण होता है इन्फ्लामेशन डेवलप होने का। तो जब कारण पे जाओगे, अगर केवल इसोफेगस कारण है तो एस टू सी टू, अगर वहाँ फंक्शनल प्रॉब्लम नजर आ रहा तो एस टू सी फाइव या एस टू एस फाइव, दोनों एक अल्टरनेट करके प्रोटोकॉल्स में आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेन ये होता है, लेकिन थ्रॉट की बात आ रही है, अगर थ्रॉट का इन्वॉल्वमेंट है तो प्रोटोकॉल ऐसा बनेगा एस टू सी थर्टीन, ठीक है, यानी functional remedy S two, cancerous की रेमेडी यानी यहाँ पर जो सपोर्ट करना है सी थर्टीन, ठीक है, एस टू सी थर्टीन, यहाँ पर वर वन ए थ्री।
अगर यहाँ पर बर्निंग हो रहा है, जलन हो रही है, हील कराना है, तो यहाँ पर बी जी आपको देना पड़ेगा या बी डब्ल्यू देना पड़ेगा या जी डब्ल्यू देना पड़ेगा। ये वो प्रोटोकॉल्स हैं जो डायरेक्टली नेगेटिव में जाकर दोस्तों आपके इन्फ्लामेशन के प्रोसेस को आप सेकंड से शुरू करिए और उसके बाद अगर बेनिफिट लगता है और आपको लग रहा कम है तो सीधा थर्ड कर दीजिए। आपको लगता है नहीं सेकंड से जबरदस्त बेनिफिट मिला, एक बार और दे दीजिए, साठ से सत्तर परसेंट रिजल्ट हुआ, फिर फर्स्ट डाइल्यूशन कर दीजिए, आपका पेशेंट रिकवर। ये हर टेक्निक में हर जगह देखना पड़ेगा, ठीक है। आप दो चीज कर सकते हो, या तो आप डाइल्यूशन चेंज करो या फिर पहली बार दस ड्रॉप दिया है, सेकंड डाइल्यूशन से अच्छा फायदा हुआ, अगली बार पंद्रह कर दो, उसके बाद में बीस कर दो, ठीक है। जिस दिन आपको लगे कि हाँ बीस ड्रॉप दिया हमने, आपको पहले जैसा रिजल्ट नहीं आ रहा है, आप सीधा थर्ड डाइल्यूशन कर दीजिए, ठीक है। ये टेक्निक होती है आपके टेबल प्रैक्टिस को इंप्रूव करने के दोस्तों। तो उम्मीद है फंक्शनल समझ गए। दूसरी एक और प्रोटोकॉल का आपको मैं बता देता हूं ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। आप किसी भी लेवल पर चले जाओ, आपको स्टोमेटाइटिस हुआ, छाला हुआ, अब आईटीआईएस लग गया मतलब इन्फ्लामेशन हो चुका है, ठीक है, इन्फेक्शन हो चुका है उसमें, ठीक है। अब अगर आप वहां पर स्टोमेटाइटिस को ठीक करते हो तो हम तो केवल स्लास की ग्लोबल्स देकर ही ठीक कर लेते हैं, ठीक है। अब ये क्या हुआ भाई, पेट साफ नहीं होगा तो छाले होंगे, ये पहला कॉन्सेप्ट होता था, ठीक है। दूसरी बात, अगर आपने यहाँ पर S two C fifteen R E B या वाई जनरल टॉनिक में डी फाइव में डाल कर दे दिया, ये क्या करेगा, एस टू ग्लैंडुलर मेडिसिन से सिक्रेशन बढ़ाएगा, सी फिफ्टीन पूरे स्टमक को वॉश करेगा, नया बनाएगा, आर ई सिक्रेशन बढ़ाएगा। अगर हाइपो एसिडिटी का लेवल है तो आर ई का बहुत बड़ा रिजल्ट है, लेकिन हाइपर एसिडिटी हो तो वाई बी का रिजल्ट है। आप वाई बी एड कर दीजिए, देखिए कितनी जल्दी रिजल्ट मिलता है दोस्तों। तो ये डिपेंड करता है जब मेडिसिन का सिलेक्शन आता है तो आप क्यों कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, क्या काम करेगी, उसका एफिनिटी किस मेडिसिन की तरफ है, वो आपको देखना पड़ेगा। आप ये मत सोचिए कि यहाँ पर ये पॉजिटिव इलेक्ट्रिसिटी या नेगेटिव इलेक्ट्रिसिटी है। बॉडी में जिस ऑर्गन का अफेक्शन हुआ उस ऑर्गन के अफेक्शन में कुछ पार्ट पॉजिटिव काम कर रहे हैं, कुछ पार्ट नेगेटिव काम कर रहे हैं। बस आपको ये गौर करना है कि कौन से पॉजिटिव कर रहे हैं, कौन से नेगेटिव कर रहे हैं, उन ऑर्गन्स को उसी हिसाब से मेडिसिन को प्रोवाइड करना। मान लो जो नेगेटिव काम कर रहे हैं उस पर जो इलेक्ट्रिसिटी काम करेगी उसको पॉजिटिव कर दो, ठीक है, और जो वहां पर बहुत ज्यादा काम कर रहा है उसकी इलेक्ट्रिसिटी को नेगेटिव कर दो, ठीक है। आपका ये बेस अगर आपने बना दिया, आप देखिएगा रिजल्ट पंद्रह घंटे के अंदर रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। हमारे ग्रुप के जितने सीनियर डॉक्टर्स हैं, जूनियर डॉक्टर्स हैं, यही रिजल्ट ले रहे हैं, इसलिए उनके रिजल्ट दस गुना तेज है दोस्तों।
ठीक है, हम लोग कॉन्सेप्ट पे बात करते हैं, हम साइकोलॉजी पे बात करते हैं कि कैसे पैथोलॉजी काम कर रहा है और उसी पैथोलॉजी के लेवल पर हम लोग दोस्तों यहाँ पर टेबल प्रैक्टिस को अंजाम दे रहे हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट बात करते हैं हम दोस्तों क्रॉनिक इन्फ्लामेशन। एक्यूट तो आपने देख लिया, एक्यूट में इसी प्रकार से आपको एक्यूट इन्फ्लामेशन का है दोस्तों यहाँ पर स्पेशली मेडिसिन सेलेक्ट करना है। लेकिन जब वो धीरे धीरे करके इस डॉक्टर से कराया, आधा कराया, ठीक हो गया, छोड़ दिया, ठीक है, <coughs> प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं कराते। कई बार 50% तक रिजल्ट मिला, डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर नहीं मिला, वापस आ गया, फिर भूल गया, नहीं कराया। धीरे धीरे एक्यूट स्टेट क्रॉनिक स्टेट में कन्वर्ट हो जाती है। और ये हिंदुस्तान की सबसे बड़ी महारत है दोस्तों। हिंदुस्तान में जितने भी पेशेंट हैं कभी ईमानदारी नहीं करते, सदा झूठ बोलते हैं। कभी भी दूसरे डॉक्टर के पास जाएँगे तो पुराने डॉक्टर का कोई भी प्रिस्क्रिप्शन लेकर नहीं जाएँगे, पहली बात। कई बार लेकर जाते हैं, बहुत सारी चीज मिस कर जाते हैं। तीसरी बात, कुछ भी हुआ होगा पास्ट में वो कभी नहीं बताते डॉक्टर को कि मुझे ये हुआ था, ये हुआ था, क्योंकि हमारे साइंस के लिए ये बहुत जरूरी है कि आपको पास्ट में क्या हुआ था, फ्यूचर में क्या होने वाला, इसका हम लोगों को ज्ञान हो जाए। ठीक है, इसका सबसे बड़ा तोड़ निकाला हमने पल्स डायग्नोसिस। ठीक है, एक हमारे संस्था है, उन्होंने पल्स डायग्नोसिस को हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में मर्ज किया है, बड़ी खुशी की बात है, नया साइंस है, हमने भी अडॉप्ट किया। पल्स डायग्नोसिस को जब इन्वॉल्व किया जाता है, आप डायरेक्टली सिलेक्ट कर लेते हो कि इसका ये पार्ट डैमेज है, इसका ये पार्ट जा रहा है। इसलिए मैं कहूँगा पल्स डायग्नोसिस को जहाँ से भी सीखने को मिले आप सीखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक्स है जो आपकी टेबल प्रैक्टिस को चार गुना बढ़ाती है दोस्तों। जब यहाँ पर आप स्पेशली बात करते हो कि क्रॉनिक इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो क्रॉनिक इन्फ्लामेशन में आपको पता ही नहीं चलता, डिसीज डीप सीटेड होती है, यानी एक बार डेवलप हुई, डेवलप होकर कहाँ पर चली जाएगी आपको पता नहीं चलेगा। ठीक है, ये धीरे धीरे करके डीप सीटेड हो जाएगी और डीप सीटेड होने के बाद में ऐसी जगह से उत्पन्न हो रही है, धीरे धीरे करके जनरलाइज्ड हो जाती है। ठीक है, उसको बोलते हैं क्रॉनिक डिसीज। लोकल पार्ट से धीरे धीरे निकल कर वहाँ के केमिकल्स ट्रांसमिशन के कारण आपको मैंने बताया था सेल से सेल का कांटेक्ट होता है गैप जंक्शन के माध्यम से, सेल जंक्शन के माध्यम से, और उसी के माध्यम से जगह जगह पास के सेल्स के टिश्यूज में बोल कहते हैं ना, पड़ोसी बहुत अच्छा होना चाहिए, अगर बुरा होगा तो आपके घर में क्या हो रहा है, चार कोनों में फैला देगा। वही कंडीशन यहाँ पर दोस्तों स्पेशली देखने को मिलती है। और जब यहाँ पर इन्फ्लामेशन धीरे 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 करके क्रॉनिक स्टेज में कन्वर्ट हो जाएगा तो पूरा जनरलाइज हो जाएगा, बॉडी के बहुत सारे पार्ट को डैमेज करेगा। अगर डैमेज करता है तो आपको क्या करना है, आप क्या मानते हैं, आप क्या मानते हैं कि यहाँ पर न्यूट्रोफिल्स का काम होगा, क्या मैक्रोफेजेस का काम होगा। ठीक है, आपको यहाँ पर खास तौर से याद रखना है कि यहाँ पर न्यूट्रोफिल और मैक्रोफेजेस दोनों का काम बहुत मास्टर के रूप में होगा दोस्तों। जब आप एचएससी में बीएम की ओपनिंग देखते हो, न्यूट्रल ओरिजिन देखते हो दोस्तों, तो याद रखिएगा न्यूट्रोफिल स्पेशली दोस्तों बोन मेरो में अडॉप्ट होता है, ठीक है, और बोन मेरो में बनता है life span six to eight days. जितना भी डब्ल्यूबीसी होती है maximum one to ten days, लेकिन कई डब्ल्यूबीसी का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जर्म सेल्स होती है वो काफी लंबी जीती है, लेकिन एक average one to ten days के आसपास डब्ल्यूबीसी की लाइफ साइकिल होती है दोस्तों। जब कभी भी आपकी बॉडी में इन्फ्लामेशन होता है, एक्यूट इन्फ्लामेशन होता है, तो कई स्टेजेस में न्यूट्रोफिल ही आता है, लेकिन कभी-कभी क्रॉनिक में भी, यानी जब क्रॉनिक केस होता है और वहां अचानक एक्यूट कंडीशन डेवलप होती है तो भी वहां पर न्यूट्रोफिल बड़ा होता है। तो जब भी कभी किसी भी स्टिमुलाई के रिस्पॉन्स होता है तो रैपिड और शॉर्ट इंटरवल में न्यूट्रोफिल्स वहां पहुंच जाते हैं और वहां फाइट करने का काम करते हैं उस पर्टिकुलर डैमेज से, उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया, फंगस, वायरस जो भी वहां अवेलेबल होता है उससे फाइट करते हैं। इसीलिए दोस्तों रैपिड और हाई लेवल में वहां पर आरओएस कंटिन्यू, कंटिन्यू करता है, इसीलिए दोस्तों वहां पर नीड प्रेजेंट होता है। यही कारण है दोस्तों लाइसोसोमल एंजाइम जो न्यूट्रोफिल्स का होता है, उसके ग्रेन्यूल्स में होता है, उस सेल्स में होता है, वो लाइसोसोमल एंजाइम्स वहां पर पर्टिकुलरली इन इंफेक्शंस को डैमेज या डिजनरेट या डिस्ट्रक्ट करने की कोशिश करता है। यही कारण है आप देखो ये सार बड़ा होता है, ठीक है, क्यों? क्योंकि टिश्यूज का लगातार डिजनरेशन या डिस्ट्रक्शन होता रहा, इसी कारण से आपको ईएसआर बढ़ा हुआ मिलता है। इसलिए याद रखना हमें ऐसी मेडिकेशन करना है जो सेल्स और टिश्यू के डैमेज को रिकरेंटली वहां पर जो हो रहा है उसको रिकवर कर सके। इसीलिए दोस्तों जब आप मैक्रोफेजेस के लेवल पर जाओगे, ये भी बोन मेरो में बनता है, टिश्यू में रेजिस्टेंट, मतलब वहां से मोनोसाइट निकला, मोनोसाइट बना, मोनोसाइट या लिम्फोसाइट बना, वो प्रॉपरली टिश्यू में आ गया तो मैक्रोफेजेस में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। योक सैक जो होता है ना, उसमें जो स्पेशल स्टेम सेल्स होती है वही मैक्रोफेजेस होती है दोस्तों, ठीक है। मंथ से ईयर्स तक जब ये मैक्रोफेजेस में कम कन्वर्ट हो जाती है तो कई महीने से कई सालों तक जिंदा रहती है, ठीक है। इसलिए स्लोअर और प्रोलॉन्ग इनका कंडीशन होता है, बहुत धीरे धीरे ग्रोथ करती है और लंबे समय तक राज करती है दोस्तों। स्लो और लो लेवल होने के कारण दोस्तों जब यहाँ पर स्लो और लो लेवल होगा तो ये एब्सेंट हो जाएगी दोस्तों, याद रखिएगा। इसीलिए जब आप इन्हीं दोनों के बेस पर क्रॉनिक इन्फ्लामेशन स्ट्राइक करता है तो आपको करना क्या है, ठीक है, आपको करना क्या है, मैंने इसीलिए आपको कहा था D one, D two, D three acute में काम करेगा, correct. D five, D six, D four, D five, D six ये क्रॉनिक में काम करेगा। लेकिन जब डिजनरेटिव डिस्ट्रक्टिव डिसीज है, क्रॉनिक इन्फ्लामेशन है मान लिया, आप D four, D five, D six में सिलेक्ट करते हो, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा जब डिजनरेटिव डिस्ट्रक्टिव डिसीज हो रही है तो मैं क्लियरली बताया है डी सेवन।
मैंने कल आपको एक सविता मैडम का प्रोटोकॉल डाला था, जिन्होंने एक एनएस फिस्टुला का जो केस किया था, एक डॉक्टर्स ने जो ऑपरेशन करके छोड़ दिया था, डायबिटिक था, हील ही नहीं हो रहा था। इकतीस यूनिट मॉर्निंग में, अट्ठाईस यूनिट इवनिंग में लग रहा था। उसके बावजूद गैंग्रीनाल फोर डी सेवन और गैंग्रीनाल डी फोर के स्प्रे ने उसको करेक्ट किया था दोस्तों। तो ये डिपेंड करता है कि आप क्या सोच रहे हो, आप क्या कराना चाहते हो। इसी इन्फ्लामेशन को समझकर मेरे से बात किया था और मैंने उनको समझाया था, मैडम ज्यादा कुछ मत करो, ये दे दो आप, क्योंकि बहुत डेंजरस केस है, ठीक है। और जैसे ही दिया गया 25 मिनट 25 दिनों बाद मुझे भी नहीं समझ में आया कि कैसे हील हुआ, ठीक है, इतना प्रॉपर हीलिंग हुआ। और यही कंडीशन अभी मैं बहुत जल्दी आपको एक बोन कैंसर का बहुत जल्दी फीडबैक दूंगा एक महीने के अंदर। आप देखिएगा हीलिंग का इंपैक्ट कितना ब्रिलियंट आया है और इतना खतरनाक कैसे है, मैं आज आपको उसकी फोटो डाल दूंगा। फोटो इसलिए डाल दूंगा, कल को आप ये ना बोलो कि पाटीदार सर ने क्रॉप किया वो उसको, ठीक है। मैं आज ही फोटो डाल दूंगा और फोटो डालने के बाद में नेक्स्ट मंथ जब डॉक्टर लोकेन Jain सतना से हैं, वो जब इसका प्रोटोकॉल आपको फीडबैक के रूप में देंगे, उनके फादर हैं दोस्तों और मैं उनको सपोर्ट कर रहा हूं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों। जब आप क्रॉनिक इन्फ्लामेशन के कॉजेस पे जाओगे तो आपको याद रखना है दोस्तों, परसिस्टेंट इन्फेक्शन, ठीक है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस हो, वायरस हो, फंगस हो, प्रोटोजोआ हो, हेलमिन्स हो, ये सब परसिस्टेंट इन्फेक्शन होती है, लगातार बार बार होने वाली, लगातार वहां पर बैठी रहती है। इसीलिए क्रॉनिक इन्फ्लामेशन के कॉजेस को ढूंढना बहुत जरूरी है। आप कॉजेस को ढूंढोगे ना, प्रोटोकॉल इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में वो दमदार है, कंप्लीट साइंस के रूप में अवेलेबल है, लेकिन हमें चलाना नहीं आता, ठीक है। मैं इसको मानता हूं, अभी भी मैं बहुत सीख रहा हूं, मैं आपको सीखा जरूर रहा, पढ़ा जरूर रहा हूं, लेकिन आज भी मैं सीख रहा हूं और इसी सीखने के स्टेज को मैं यहाँ पर आप लोगों को बता रहा हूं दोस्तों। जब कभी भी परसिस्टेंट एंटीजन देखोगे आप, आपकी बॉडी में अगर सिलिका आ गया, आपकी बॉडी में टेलकम पाउडर, टेल्क आ गया, लिपिड या कोलेस्ट्रॉल कलेक्ट हो गए, ये क्या है? ये वो परसिस्टेंट एंटीजन है जो क्रॉनिक इन्फ्लामेशन कॉज करते हैं। क्या आपको अर्ली स्टेज में पता लग जाता है कि कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है? नहीं ना। अर्ली स्टेज में आपको पता लग जाएगा कि कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉकेज हो गया? बिल्कुल नहीं। जब एडवांस स्टेज होती है तब आपके सामने आता है कि अरे साहब आपको तो ये डेवलप है, ठीक है। आज के समय में आप देखो यंग लोग, अभी देखो हमारे राजू श्रीवास्तव जी चले गए, क्यों चले गए? क्योंकि ज्यादातर समय वो ऑयली थिंग्स खाते थे, ठीक है, ज्यादातर उनका जो शेड्यूल था वो प्रॉपर नहीं था, ठीक है। उसके बावजूद वो एक्सरसाइज करके मेंटेन करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कोरोनरी आर्टरी डिसीज है या किसी भी प्रकार का आप हार्ट से रिलेटेड ट्रीटमेंट ले रहे हो और उसके बाद एक्सरसाइज कर रहे हो, there may be something going wrong, और इसी कारण से सफोकेशन हुआ, एस्फेक्सिया हुआ, हाइपोक्सिया हुआ और पेशेंट की डेथ हो गई दोस्तों, ठीक है। यही कारण है, इसीलिए आपको याद रखना, कई कंडीशंस में आप देखते हो एलर्जी हो जाती है, ठीक है। आप बोलते हो साहब हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन हो रही है इसको, हाइपर सेंसिटिविटी की डिसीजेस डेवलप हो रही है, अर्टिकारिया, ठीक है, एलर्जिक अस्थमा, ये क्या है? ये क्रॉनिक इन्फ्लामेशन है। प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हुई? नोज की म्यूकस मेम्ब्रेन से। आपने प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं करा, धीरे धीरे म्यूकस मेम्ब्रेन से सबसाइड होकर लंग्स में चला गया। ये क्या है? क्रॉनिक इन्फ्लामेशन है। दोस्तों, मेरा मकसद आपको बताने का है कि कैसे हमको ट्रीटमेंट करना है इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में, इसलिए इतना बड़ा डीप स्ट्रक्चर आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं दोस्तों। जब यहां पर आप ऑटो इम्यून रिएक्शन की बात करते हो, भाई पहले तो आपको कभी था नहीं ऑटो इम्यून रिएक्शन, अभी कैसे डेवलप हो गया? ठीक है ना, अभी आपको कैसे डेवलप हो गया, ये सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यानी यहां पर जब आप किसी भी प्रोसेस को समझने की कोशिश करोगे, आपको सारी चीज वन बाय वन मैं सिलेक्टेड फ्रेमवर्क लेकर बताना चाहता हूं। मैं नहीं चाहता जल्दीबाजी करना, मैं आपको वो चीज देना चाहता हूं जो आप मैकेनिज्म के लेवल पर दोस्तों, वहां पर किसी भी प्रोसेस के लेवल पर आप वहां पर वर्क करो दोस्तों। जब आप वहां पर किसी भी प्रकार की टिश्यू को देखते हो तो आपको बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी दोस्तों। आप क्या देखने चाहते हो, आपको क्या देखने को मिले, आप देखिए ये एक मैक्रोफेजेस न्यूट्रोफिल्स है, ठीक है, ये आपका, ठीक है, ये can not destroy bacteria, ये है बैक्टीरिया। आप सिंपल सा समझे, आप सिंपल सा समझे, ये आपका मैक्रोफेजेस या न्यूट्रोफिल्स है, can not destroy, ये डिस्ट्रॉय नहीं कर पा रहा किसको, बैक्टीरिया को। क्या होगा दोस्तों, ठीक है, क्या कंडीशन डेवलप होगी, ठीक है, ये क्या बन गया, ये जो मैक्रोफेजेस है दोस्तों, इस प्रकार से फैगोसाइटोसिस करने के लिए वहां पर इस बैक्टीरिया को अंदर इंगल्फ कर लेगा, ठीक है। एक एक मैक्रोफेजेस हंड्रेड से लगाकर थाउजेंड तक के बैक्टीरिया को अंदर, हम बताएंगे आगे कैसे मैकेनिज्म होता है, यहाँ पर शॉर्ट में समझिए आप, मैक्रोफेजेस को अंदर इंगल्फ कर रहा है। अब इंगल्फ करके जब कोशिश कर रहा है कि भाई आपकी बॉडी में वहां पर बहुत सारा क्लिनिकल फ्रेमवर्क बनाया जाए, फैगोसाइटोसिस बनाया जाए और उसी फैगोसाइटोसिस के माध्यम से पूरी प्रोसेस को जनरेट कराया जाए दोस्तों। तो क्लिनिकली वहां पर जब आप जानते हो कि वहां पर टी लिम्फोसाइट होती है, ठीक है, टी लिम्फोसाइट सबसे बेटर काम करती है, तो ऐसी कंडीशन में दो कंडीशन आपको जनरली देखने को मिलेगी दोस्तों, और ये दोनों कंडीशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों, क्योंकि ये ही वो कंडीशन होती है जो आपको बताएगी कि ये यहाँ पर ठीक हो पाएगा या नहीं हो पाएगा दोस्तों, ठीक है। और यही वो प्रोसेस होती है कि आपको प्रोसेस जल्दी मिलेगी या नहीं मिलेगी।
क्लासिकली एक्टिवेटेड एम वन जो होता है दोस्तों, वो यहाँ पर जितने भी ट्यूमर नेक्रोसिंग फैक्टर होते हैं दोस्तों, वहाँ पर आपको याद रखना है, जितने भी कैरेक्टर मैं आपको बताऊँगा आगे पूरा डिटेल, यहाँ पर जितने भी क्लासिकल आपकी बॉडी में जो काम करती है, क्लासिकली एक्टिवेटेड टी लिम्फोसाइट है ये, ठीक है। ये टी लिम्फोसाइट किसके द्वारा स्टिमुलेट होता है? आपकी बॉडी में इसी एमआई फैक्टर के माध्यम से स्टिमुलेट होगा, जो कि यहाँ पर जो ट्यूमर नेक्रोसिंग फैक्टर होता है दोस्तों, उस ट्यूमर नेक्रोसिंग फैक्टर को वहाँ पर दोस्तों जो ट्यूमर नेक्रोसिंग फैक्टर गामा होता है, इसके माध्यम से तुरंत स्टिमुलेट होता है और तुरंत स्टिमुलेट होकर दोस्तों वहाँ पर दो प्रोसेस जनरेट करेगा। इसी प्रकार से जो यहाँ पर अल्टरनेटली एक्टिव, ये तो क्लासिकली एक्ट करता है हमेशा, लेकिन ये पावरफुल होता है एम टू, ये अल्टरनेटली एक्ट करता है। जब इससे काम नहीं संभलता तब ये अल्टरनेटली वहाँ पर सीक्रेट होता है और अल्टरनेटली वहाँ पर काम करता है। ये अल्टरनेटली टी लिम्फोसाइट दोस्तों, जिसको हम बोलते हैं एम टू, ये एम टू इंटरल्यूकिन हम पढ़ेंगे आगे, इंटरल्यूकिन फैक्टर जो होता है वो फोर नंबर और तेरह नंबर, इसको द्वारा ये टी लिम्फोसाइट वहाँ पर एक्टिवेटेड हो जाता है, ठीक है। और ये टी लिम्फोसाइट जब एक्टिवेटेड होगा, ये दो फैक्टर, ये लगातार एमआई होगा, ये एमआई से जो आपका ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर होता है उसके माध्यम से ये टी लिम्फोसाइट जो होता है एम टू के द्वारा इंटरल्यूकिन फोर और थर्टीन के माध्यम से वहाँ एक्टिवेट होता है। अगर एक्टिवेटेड होता है तो क्या होता है दोस्तों, आपको समझना है, ठीक है। आपको क्या समझना है, जब एक्टिवेटेड हो गया तो कैसे काम करेगा, सिंपल सा समझना है दोस्तों, यही बेस है और यही समझ गए आप किसी भी प्रकार के हीलिंग करा सकते हो। दोस्तों जब एमआई के लेवल पर जाओगे तो दो प्रोसेस होगी, ठीक है, इंटरल्यूकिन वन और टू थ्री, ये बताएगा इन्फ्लामेशन को, ठीक है। ये इंटरल्यूकिन वन और टू थ्री एमआई के लेवल पर जब यहाँ पर सीक्रेट होगा, ये डायरेक्टली बताएगा इन्फ्लामेशन है, ये बॉडी के प्रोटेक्टिव प्रोसेस होती है। और इसी के कारण जब यहाँ पर आर ओ आर ओ एस, अब ये आर ओ एस क्या होता है मैं आगे आपको बताने वाला हूं, एनओ नाइट्रिक ऑक्साइड, ठीक है, लाइसोसोमल एंजाइम्स उनको एक्टिवेट कर देगा। अब जब उनको एक्टिवेट कर देगा तो माइक्रोबियल एक्शन और फेगोसाइटोसिस की प्रोसेस इंक्रीज हो जाएगी। ये नॉर्मल प्रोसेस होती है, आपको करना क्या है, ठीक है। जब आपने ये स्टिमुलेशन देख लिया कि यहाँ पर जब कोई भी न्यूट्रोफिल डिस्ट्रॉय नहीं कर पाता है बैक्टीरिया को, तो बैक्टीरिया वहाँ पर इंगल्फ कर लिया जाता है मैक्रोफेजेस के द्वारा, इंगल्फ होकर वहाँ पर यह प्रोसेसेस होती है और प्रोसेस होकर इन्फ्लामेशन की प्रोसेस होती है और इन्फ्लामेशन के प्रोसेस में माइक्रोबियल एक्शन, जो माइक्रोबियल है उनको माइक्रोबिसाइडल एक्शन होती है, यानी उस माइक्रोब्स को, ये जो माइक्रोब जिनको सेल के अंदर ले लिया गया उनको मारने की एक्शन होती है। सबसे पहले उनको विश्वास में लेकर अंदर तो लो, ठीक है, आपने क्या करा, विश्वास में लेकर अंदर ले लिया, माइक्रोबिसाइडल एक्शन किया और तुरंत फेगोसाइटोसिस के प्रोसेस के माध्यम से उसको आपने पूरा डैमेज कर दिया दोस्तों, ठीक है, पूरा खत्म कर दिया। और यही कारण है दोस्तों आरओएस, नाइट्रिक ऑक्साइड और लाइसोसोमल एंजाइम्स के माध्यम से माइक्रोबिसाइडल एक्शन और फेगोसाइटोसिस की प्रोसेस को इंक्रीज करके ही आप वहां पर दोस्तों कंप्लीट प्रोसेस को जनरेट कर सकते हो। इसलिए मैं अब आपसे पूछता हूं, कई लोगों ने, हमने गैंग्रीनाल फूड जब बनाया था तब हमें यही कहा था आप तो वर वन when one दोनों यूज कर रहे हो, वाई आप क्यों यूज कर रहे हो, दोनों मत यूज करो, आप एक यूज करो, आप एफ वन यूज करो। मैंने कहा था एफ वन का रोल क्या है, ठीक है, मैंने कहा था एफ वन का रोल क्या है बता दीजिए आप, कोई ने बताया नहीं एफ वन का रोल क्या होता है, लेकिन वर वन when one का रोल बता दिया। तो मैंने कहा फिर आप ही बता रहे हो वर वन when one कितना इंपॉर्टेंट है। कोई भी क्रॉनिक इन्फ्लामेशन में आप जानते हो when one कितना अच्छा काम करती है, ठीक है, तो वर वन तो ऑफकोर्स ऐसा कहा जाता है कि ये बैक्टीरिसाइडल है, लेकिन ये प्रॉपरली जो बैक्टीरिया वायरस डेवलप हो रहे हैं, जो भी डिफॉर्मिटी डेवलप हो रही है, तो उस स्थान को ही प्यूरिफाई कर देती है। डेवलपमेंट मारना करना वो तो छोड़ दो, जिसके कारण वो जिंदा है, जिसके कारण डेवलप हो रहा है, उस कारण को ही हटा दो, ठीक है, इसलिए यहाँ पर काम होता है। इसीलिए ये माइक्रोबिसाइडल एक्शन करता है, फेगोसाइटोसिस को इंक्रीज करता है, इसी के कारण वहां पर हीलिंग होता है। लेकिन यही चीज एम टू के लेवल पर आवा, ठीक है, ये कैसे कर रहा है दोस्तों, ये साइमल्टेनियसली होगी, पहले ये होगा उसके बाद ये होगा। अब ये हो रहा है तो क्या हो रहा है, एम टू के लेवल पर जाओगे आपको ट्यूमर ग्रोथ फैक्टर बी, ठीक है, ट्यूमर ग्रोथ फैक्टर बी के साथ इंटरल्यूकिन टेन, ये क्या होता है, क्या काम करता है दोस्तों, हम लोग अभी सेल्स में पूरा जब डिटेल पढ़ेंगे हमको पता लग जाएगा कि ये कितना डिटेल काम करता है, और एक एमबीबीएस को जितना मालूम है आपको मालूम रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो जब यहाँ पर टीजीबी केवल सिलेक्ट होता है, ठीक है, ट्यूमर ग्रोथ फैक्टर, तो दोस्तों ये टिश्यू को रिपेयर कराएगा, फाइब्रोसिस कराएगा। अभी मैंने आपको बताया था ना किलॉइड्स में, इसीलिए बताया था कि जब एम टू का लेवल होगा, टिश्यू का रिपेयर होगा, फाइब्रोसिस होगा, तो यहां पर दोस्तों टिश्यू का रिपेयर और फाइब्रोसिस का काम करेगा। लेकिन टीजीबी और इंटरल्यूकिन टेन एंटी इन्फ्लामेशन होता है, यानी इन्फ्लामेशन को रोकने का काम करता है कि बहुत ज्यादा इन्फ्लामेशन ना हो जाए, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर जब कभी आप देखते हो पस पड़ गया, बहुत ज्यादा बढ़ गया, फैलने लग गया, घाव फैलने लग गया, उसको रोकना है तो क्या करना पड़ेगा, इसी एंटी इंफ्लामेटरी प्रोसेस के लेवल पर आपको जाना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो टीजीएफबी और इंटरल्यूकिन टेन ये एकमात्र फैक्टर्स होते हैं जो एंटी इंफ्लामेशन का काम करते हैं। इसीलिए दोस्तों जब कभी भी आप किसी भी लेवल पर हील कराना चाहते हो, वाउंड हील कराना चाहते हो, किसी भी प्रकार के इंफ्लामेशन को करेक्ट करना चाहते हो, आपका प्रोटोकॉल क्या, आप कैसे करोगे, ठीक है, वो चीज मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं।
जब भी कभी आप यहाँ पर सी डी फोर सेल का नाम सुना है आपने, कैंसर में, सॉरी एच आई वी में जो टेस्ट कराते हैं सी डी फोर सेल, वो क्या होती है, वो क्या काम करती है, यहाँ पर क्लियरली इंडिकेट होगा दोस्तों। जब आप type of tissue destruction where inflammation, tissue destruction along with attempts to repair occur simultaneously. दोस्तों जिस टिश्यू में आपकी पूरी बॉडी में कहीं पर भी इंफ्लामेशन मौजूद हो, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि टिश्यू का जितना भी डिस्ट्रक्शन होता है वहां पर रिपेयर के जो, अ, कंडीशंस वहां पर साइमल्टेनियसली उसी के साथ में शुरू हो जाती है, यानी यहाँ इन्फ्लामेशन चल रहा है उसी के साथ में रिपेयर की कंडीशन भी शुरू हो जाती है। जितनी जल्दी रिपेयर किया जाएगा उतनी जल्दी आपकी बॉडी का जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। इसलिए साइमल्टेनियसली जब आप इस पूरी प्रोसेस को जनरेट करते हो, पूरी प्रोसेस वहां पर इन्फ्लामेशन की चल रही है, उसी के साथ में रिपेयर की कंडीशन भी चल रही है दोस्तों। इसीलिए कई बार यहाँ पर जब मार्फोलॉजी देखोगे, इन्फिल्ट्रेशन बाय मोनोन्यूक्लियर सेल्स, वहां पर जो मोनोन्यूक्लियर सेल्स होती है वो इस टिश्यू के लेवल पर जहां पर डिस्ट्रक्शन हो रहा है वहां पर प्रवेश करना शुरू करती है, ठीक है। और जब वहां पर प्रवेश करना शुरू करेगी तो करेगी क्या, macrophages, lymphocyte, plasma cells, eosinophils, mast cells, ये सबसे बड़ी मास्ट सेल्स होती है जो आपकी पूरी बॉडी में अपने लेवल को मेंटेन करती है। यदि आपको यहां पर पता है कि इंफ्लामेटरी प्रोसेस में ए टू का सबसे बड़ा रोल है, क्यों? ए टू क्या काम करता है आपको पता होना चाहिए। A two macrophages, lymphocyte, plasma cell, eosinophils, mast cell से डायरेक्टली लिंक है, ठीक है, डायरेक्टली लिंक है। अगर आपने ए टू को दे दिया तो ए टू ब्लड सर्कुलेशन में इनकी कैपेसिटी और क्वालिटी और क्वांटिटी सबको वहां पर गाइड करता है। जितनी बार आपने प्रमोट किया उतनी तेजी से फेगोसाइटोसिस की क्रिया को बढ़ाएगा, रिपेयर को बढ़ाएगा, ग्रेनुलेशन टिश्यू को डेवलप करेगा। अगर ये हो गया, आप मान लो आपने हील करा दिया, कौन सी बड़ी बात है। अगर नहीं मालूम है तो, तो हम क्या करते हैं, ठीक है। आज हमें मालूम है, आपको मैं आगे जब सेल पढ़ाऊंगा एक एक पार्ट पे काम करने वाली मेडिसिन बता दूंगा सिंगल, ठीक है, कि एपिथेलियल टिश्यू में डैमेज है, कनेक्टिव टिश्यू में डैमेज है, कौन सी मेडिसिन क्लियरली बताऊंगा। और जब वो बता दूंगा आपके पास सारे प्रोटोकॉल सेट हो जाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप परफेक्टली वहां पर वर्क कर सकते हो दोस्तों। इसीलिए ये छोटी-छोटी टिप्स हमारी टेबल प्रैक्टिस में बहुत काम आती है दोस्तों। जब आप रिपेयर को कराओगे तो रिपेयर मतलब क्या, फाइब्रोसिस प्लस एंजियोजेनेसिस। अब किसी भी जगह पर मान लो यहाँ पर ये टिश्यू है, ये टिश्यू का डैमेज हुआ, ठीक है, अब डैमेज हुआ, आप रिपेयर करोगे तो क्या करोगे, सबसे पहले यहां पर आपको ये ब्लड वेसल्स है, ये वेसल्स है।
ठीक है, आप करोगे क्या, आपको एंजियोजेनेसिस कराना पड़ेगा ना। यहाँ तो टिश्यू का डैमेज हो गया, अब पूरा टिश्यू डैमेज हो गया तो वहाँ जब तक कैपिलरी नहीं बनेगी, वेसल्स नहीं पहुंचेगी, ब्लड नहीं पहुंचेगा, वहाँ पर कैसे इन्फ्लामेशन होगा? इन्फ्लामेशन केवल वही होता है जब वेस्कुलर टिश्यू होता है। इसलिए सबसे पहला काम होता है यहाँ पर छोटी छोटी कैपिलरीज का डेवलपमेंट कराना, जिसको बोलते हैं एंजियोजेनेसिस। ठीक है, करेक्ट। तो यही कारण है दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर जो डैमेज हो गया, फाइब्रोसिस हो गया, फाइबर बन गए, लेकिन वहाँ पर एंजियोजेनेसिस, फाइब्रोसिस प्लस एंजियोजेनेसिस को ही रिपेयर कहा जाता है दोस्तों। ठीक है, ये नहीं वहाँ पर पूरी लेयर बन गई, लेकिन लेयर में इंटरनली लॉस ऑफ फंक्शन होता है। क्यों? क्योंकि फाइब्रोसिस हो रहा, लेकिन उसके आगे के टिश्यू का थोड़ी प्रॉब्लम है, इसीलिए वहाँ पर कैपिलरीज का निर्माण होता है जो पर्टिकुलर उस टिश्यू में वहाँ पर हीलिंग कराता है और साथ में वहाँ पर ब्लड सप्लाई कराता है, जिससे उसको न्यूट्रिशन मिलता रहे और तुरंत डेवलपमेंट होता रहे दोस्तों। ये सिंपल सी प्रोसेस होती है जो हमें देखना है। कभी-कभी देखते हैं आप <coughs> वहाँ पर ग्रेन्युलोमा बन जाता है। ठीक है, अब ग्रेन्युलोमा बन रहा है तो क्या होता है दोस्तों, जानते हो आप ग्रेन्युलोमा किसको कहते हैं? बहुत इजी है दोस्तों, जब आप समझ जाओगे तो आप खुद ही बोल दोगे अरे इसको ग्रेन्युलोमा बोलते हैं। जब आप ग्रेन्युलोमा को देखते हो दोस्तों तो कभी भी आप सेल्स के लेवल पर जाओगे तो आपको कई प्रकार के सेल्स वहाँ पर देखने को मिलती है।
दोस्तों यहाँ पर जब ग्रेनुलेशन टिश्यू डेवलप होता है तो आपको याद रखना है, जब ये ग्रेनुलेशन टिश्यू डेवलप होगा तो नॉर्मली ऐसी सेल होती है, लेकिन यहाँ पर जब डैमेज होना शुरू होता है तो पूरा अकॉर्डिंग टू कंडीशन वहाँ पर जो कलेक्शन होता है, जब किसी भी इन्फ्लामेशन पार्ट को टीएस काटा, उसको काट के जब आप माइक्रोस्कोप में एग्जामिन करते हो तो ये स्ट्रक्चर नजर आता है जिसको बोलते हैं ग्रेन्युलोमा। जब आप टेबल प्रैक्टिस में ग्रेन्युलोमा को देखते हो तो आपको नजर आता है कि वहाँ पर जाइंट सेल, बड़ी-बड़ी इस प्रकार की सेल्स डेवलप हो जाती है, मैक्रोफेजेस, जाइंट सेल्स, मैक्रोफेजेस हो जाती है वहाँ पर, और साथ में मॉडिफाइड मैक्रोफेजेस एपिथेलाइट सेल्स भी वहाँ पर डेवलप हो जाती है, लिम्फोसाइट्स, प्लाज्मा सेल्स, ये सारी के सारी सेल्स वहाँ पर कलेक्ट कर लेती है और बैक्टीरिया वायरस को पूरा टिश्यूज को घेर लेती है दोस्तों। इसीलिए जब ट्यूबरक्लोसिस में जाते हो तो ये बहुत कॉमन नजर आता है दोस्तों। आरओएस के साथ में hypoxic ischemia leads to central necrosis in granuloma. जब इस प्रकार का टिश्यू में डेवलपमेंट होता है तो यहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन हो नहीं पाता सेंट्रल में, और जब सेंट्रल में ब्लड सर्कुलेशन जाएगा ही नहीं, हाइपोक्सिया होगा। हाइपोक्सिया होगा तो क्या होगा, क्लियरली इंडिकेट होता है दोस्तों कि जब भी कभी सेंट्रल नेक्रोसिस होगा दोस्तों, हाइपोक्सिया होगा, ब्लड सप्लाई नहीं होगी, इस्चीमिया डेवलप हो जाएगा, और इस्चीमिया डेवलप हो जाएगा तो दोस्तों वहाँ पर डेफिनेटली नेक्रोसिस होगा। तो ग्रेन्युलोमा में सेंटर में नेक्रोसिस हो जाता है। आपने एवीएन का नाम सुना है, एवेस्कुलर नेक्रोसिस, ठीक है, सबसे टिपिकल उदाहरण है दोस्तों एवेस्कुलर नेक्रोसिस। जो फीमर का हेड होता है, जो आपकी थाई बोन होती है जिसको बोलते हैं फीमर, उसके <coughs> हेड में किसी कारणवश जब ब्लड सप्लाई नहीं होती, ठीक है, इस्चीमिया हो जाता है और उसी के कारण ये कंडीशन डेवलप होती है। वहाँ पर जो सेंट्रल पोर्शन होता है वहाँ पर ब्लड सप्लाई नहीं होती और इसी कारण वहाँ पर ग्रेनुलेशन टिश्यू डेवलप होकर डेड ऑफ टिश्यूज डेवलप होता है, और यही कारण है दोस्तों वहाँ पर ग्रेन्युलोमा डेवलप हो जाता है। कई बार ग्रॉस मॉर्फोलॉजी आप देखते हो दोस्तों तो वहाँ पर आपको ऐसा कैसिस नेक्रोसिस नजर आएगा, ठीक है। अभी नेक्रोसिस क्या होता है ये भी मैं बताने वाला हूँ दोस्तों। जब यहाँ पर आप किसी पार्ट में देख रहे हो कि वो पार्ट ड्राई हो गया, और ड्राई हो गया तो आप देखते हो एकदम व्हाइट चीजी अपीयरेंस हो जाता है। आप चीज देखा आपने, बटर देखा आपने, ठीक है, वैसा चीजी अपीयरेंस हो जाता है वहाँ पर, बिल्कुल व्हाइट व्हाइट कलर का डेवलप हो जाता है। इसीलिए दोस्तों आपको केवल याद रखना है कि इन्फ्लामेशन हो रहा है, कंडीशन क्या है, और इसी कंडीशन में सबसे बेस्ट काम करता है आपका ओल्ड हो तो एस थ्री सी थ्री।
और न्यू हो तो एस फाइव सी फाइव। आप ग्रेनिराल फ़ूड के साथ चला दीजिए, दुनिया का कोई सा भी वाउंड हो आप मुझे बता दीजिएगा, अगर नहीं ठीक हो तो मेरी हार है, आपकी नहीं, ठीक है, क्योंकि मैंने प्रैक्टिकल अप्रोच पैदा किया है, मैंने 25 साल में जो मेहनत की है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इसीलिए जब आप इन्फेक्शन देखते हो, ग्रेनुलोमेटस इन्फ्लामेशन कहाँ कहाँ देखने को मिलता है, ठीक है, आपको सिंपल भाई आप टैली करो, आप हमें बताओ कि ग्रेनुलोमेटस इन्फेक्शन कहाँ मिल रही है, नॉन इन्फेक्शन से कहाँ इन्फ्लामेशन हो रहा। आप ट्यूबरक्लोसिस चले जाओ, लेप्रोसी चले जाओ, सिफिलिस चले जाओ, कहीं पर भी कार स्क्रैच डिसीज होते हैं जिसको स्टेलाइट ग्रेनुलोमा कहते हैं, वहां पर चले जाओ, आपको डेफिनेटली इन्फेक्शन देखने को मिलती है। और इन्फ्लामेशन में सबसे पहले जो डिसीज देखने को मिलेगी इन्फेक्शन की, वो होगा ग्रेनुलोमा, ठीक है। इसी प्रकार नॉन इन्फेक्शन, आप सार्कोइडोसिस में चले जाओ, क्रॉन्स डिसीज में चले जाओ, वेस्कुलाइटिस में चले जाओ, वेसल्स के लेवल पर आप देखो जाइंट सेल आर्थराइटिस में चले जाओ, ठीक है, टाकासुसु आर्थराइटिस में चले जाओ, वेगनर्स ग्रेनुलोमेटस कंडीशन में चले जाओ। ये वो कंडीशन होती है दोस्तों जिनमें आपको डायरेक्टली ये कंडीशंस देखने को मिल जाता है। इसीलिए आपको ये बताने का मकसद ये नहीं है कि आपको कंफ्यूज करूं, आपको बताने का मकसद ये है अगर ये कंडीशन डेवलप होती तो आपको इन्फ्लामेशन का इफेक्ट भी तो देखने को मिल रहा है। आप इन्फ्लामेशन का इफेक्ट देख रहे हो तो पेशेंट आएगा तो वो तो इफेक्ट लेकर आएगा ना, आपको पता ही नहीं है इन्फ्लामेशन है कि क्या है, ठीक है। इसलिए बता रहा हूं, जब आप इस इन्फ्लामेशन के इफेक्ट को देख लोगे तो आपका प्रोटोकॉल तय करना बहुत ईजी हो जाएगा दोस्तों। वो कैसे, सिंपल सा बताता हूं दोस्तों। जब भी कभी प्राइमरी इम्यूनोडेफिशिएंसी होती है दोस्तों, यानी इन्नेट इम्यूनिटी आपकी बॉडी में इन्नेट इम्यूनिटी में डिफेक्ट हो जाए, यानी जो चीजें आपको वास्तव में मिलना चाहिए था वो नहीं मिला हो, ठीक है, और उसके कारण इन्नेट इम्यूनिटी आपकी कम हो गई हो, ठीक है, उस कंडीशन में क्या होगा, ठीक है, वहां पर जब आप ल्यूकोसाइट एडेशन डिफेक्ट आपको देखने को मिलेगा, यानी जो आपको ल्यूकोसाइट मैंने आपको इन्फ्लामेशन के प्रोसेस में बताया ना, वो रोलिंग कर रहा था और रोलिंग करने के बाद वो चिपक रहा था एडिशन, और उसके बाद पेमेंट हो रहा था, अर्थात एक के ऊपर एक के ऊपर एक कई सेल्स वहां पर एक दूसरे से चिपक कर कलेक्ट हो जाती है, इन्फ्लामेशन के वो पार्ट जो होता है उसको ब्लॉक कर दिया जाता है, ठीक है। अगर वहां पर ल्यूकोसाइट एडिशन डिफेक्ट हो जाए, यानी ल्यूकोसाइट बह रही आ रही है जा रही है, वह चिपक ही नहीं रही इन्फ्लामेशन के एरिया में, तो कितनी बड़ी प्रॉब्लम होगी आपको पता है दोस्तों, ठीक है। यही मेन कारण है दोस्तों जिसके कारण कई ऐसी प्रॉब्लम होती है जहां पर जेनेटिक डिफेक्ट बोलता है, बोले भाई इसकी जीन में डिफेक्ट है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि ऐसी कंडीशन में कई बार आपको वहां पर नजर आएगा कि ऐसी कंडीशन डेवलप हो रही है। कई बार डिफेक्ट आपको नजर आएगा डब्ल्यूबीसी में, कई बार आपको डिफेक्ट नजर आएगा प्लेटलेट में, यानी डब्ल्यूबीसी में आया तो इन्फेक्शन होगी, प्लेटलेट्स में आया तो ब्लीडिंग होगा। इसीलिए दोस्तों कई डिफेक्टिव कीमोटैक्सिस भी हो सकता है, यानी जो केमिकल रिलीज होता है बैक्टीरिया से या मास्ट सेल से वही डिफेक्ट हो, ठीक है, वो प्रॉपर नहीं जा रहा हो, कॉम्प्लिकेशंस के रूप में डेवलप करता है। इसीलिए बहुत सारे डिफेक्ट होते हैं दोस्तों कि यहाँ पर इस कंडीशन को आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी के सारी प्रोसेस दोस्तों स्पेशली आपकी इन्फ्लामेशन की कंडीशंस में आती है दोस्तों, ठीक है। और ये पूरा मैंने आपको इन्फ्लामेशन का प्रोटोकॉल कंप्लीट बता दिया। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं, मान लो आपको कोई इन्फ्लामेशन की कंडीशन डेवलप हुई, मान लो आपको कोई एब्सेस हुआ, अगर एब्सेस अगर ओल्ड है तो क्या, न्यू है तो क्या, कैसे करोगे आप दोस्तों? मैं आपको केवल एक्सटर्नल एप्लीकेशन बता रहा हूं, आप ठीक कर दोगे दोस्तों, कोई बड़ी बात नहीं है। S three C three L one Y D for external, S five C five L one Y D four external application. जब ओल्ड है तो S three C three L one Y D four में लगा दीजिए आप, ठीक है। जब न्यू है S five C five L one Y D four external लगा दीजिए आप, ठीक है। कब? जब इन्फ्लामेशन हो, आप गारंटी से पेशेंट से बोल दीजिए wait and watch, one month मुझे दे दीजिए, एक महीने बाद बात करते हैं हम, ठीक है। इसके साथ इंटरनल ऑर्गेनो बूस्टर, गैंग्रीनाल फोर्ट, जो आपको सुटेबल अकॉर्डिंग टू कंडीशन नजर आ रहा है आप ऐड कर दीजिए। जैसे ऐड करेंगे रिजल्ट आपके हाथ में आएगा दोस्तों, और रिजल्ट अब बोलेगा, आपका रिजल्ट बोलेगा, आपको कुछ नहीं करना। जैसे रिजल्ट बोलेगा पेशेंट बोलेगा हाँ साहब ये तो बहुत बढ़िया कंडीशन है, आपने बहुत तेजी के साथ हम लोगों को इस कंडीशन में बता दिया कि हम लोग यहाँ पर इस कंडीशन को जनरेट कर पाए, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको मुझे समझाना है। दूसरी बात करते हैं हम दोस्तों, जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आप यहाँ पर इन्फ्लामेशन देख लिए, ठीक है, आपने समझ लिया कि इन्फ्लामेशन कैसे होता है, कैसे जनरेट हो रहा है। अब बात आती है हम ईएच की मेडिसिन से इसको कैसे रिपेयर करें या रिजनरेट करें। क्या आप दोनों कंडीशन कर सकते हो? बिल्कुल नहीं, ठीक है। आप कोई भी एक कंडीशन में कर सकते हो, या तो रिपेयर करा सकते हो या रिजनरेट करा सकते हो। लेकिन ज्यादातर केसेस में ऐसे देखा गया है कि हमारे ईच डॉक्टरों का कहना है कि जितने भी केसेस को हमने ट्रीट किया है, ट्रीट करने के दौरान हमने देखा कि कई केसेस चलते फिरते हील हो गए without scarring. How it is possible? It is possible by EH remedy. EH remedy is continuing processes to clear every every wounds. Special अगर आपको मैं कहूं, आपके पास कोई केस अगर आए कि भाई बोन फ्रैक्चर का केस आया, ठीक है, और बोन फ्रैक्चर में तो सबसे खतरनाक इन्फ्लामेशन हो रहा है। आपको मैं चैलेंज करता हूं, सी फोर का 200 S eleven के 200 के साथ में दे दीजिएगा आप। कई लोग आश्चर्य करेंगे भाई वाई एस इलेवन एस इलेवन का काम तो वॉमिटिंग बंद करने का होता है, ठीक है? आप वॉमिटिंग को बंद कर रहे हो, ठीक है? वोमिटिंग बंद कर रहे हो, लेकिन आपने अगर एस इलेवन के कॉन्टेक्ट को मेडिसिन को पढ़ा हो तो याद रखिए S eleven binding capacity of epithelium को बढ़ाता है। जितनी भी एपिथेलियम की बाइंडिंग कैपेसिटी है उसको बढ़ाता है और सी फोर मिनरलाइजेशन कैपेसिटी को बढ़ाता है, ठीक है? तो सिम्फाइटम ऑफिसिनालिस जो प्लांट है उसका कैरेक्टर होता है 200 डाइल्यूशन में एपिथेलियल के बाइंडिंग कैपेसिटी को डबल कर देता है। तो यही तो हम भी चाहते हैं, जो ओस्टियोब्लास्ट ओस्टियोक्लास्ट एक्टिविटी लगातार बोन में होती रहती है, हमें उसको प्रमोट करना है। तो हमने क्या करा, C four two hundred S eleven two hundred को दे दिया, पेशेंट को दे दिया, आप देखो कितनी जल्दी हील होता है। पूरी बॉडी में तेजी के साथ बोन की हीलिंग हो जाएगी। और जो बोन फ्रैक्चर है, डॉक्टर बोलता है एक महीने डेढ़ महीने में मेजर इंजुरी है आपको, ठीक है, आप उसकी सर्जरी करा दो, जो करना करा लो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन साथ में केवल C four two hundred S eleven two hundred दे दो, आप कुछ ही समय में देखोगे दोस्तों, कुछ ही समय में देखोगे पेशेंट बोल देगा कि यार क्या गजब का रिजल्ट मिला है। क्यों? क्योंकि पूरी हीलिंग हो चुकी है, वाउंड उसका पूरा भरा गया। डॉक्टर बोले यार मैं पहली बार देख रहा हूं इतने जल्दी वाउंड के साथ। हमारे ग्रुप में कई डॉक्टर्स हैं जिन्होंने प्रूफ किया है दोस्तों, हम लोग बोलते नहीं, करके बताते हैं, ठीक है। इसीलिए ये चीजें आपको याद में रखना है। जब भी आप इंजुरी के रिस्पॉन्स के फलस्वरूप बॉडी में रिपेयर का अटेम्प्ट होता है, कोई भी बॉडी में इंजुरी हुई और इंजुरी के रिस्पॉन्स के फलस्वरूप बॉडी में आप जब देखोगे दोस्तों तो वहां पर रिपेयर का अटेम्प्ट होगा, जो कि लिविंग टिश्यू का एक स्ट्रक्चर एंड फंक्शन को नॉर्मल स्टेचर में किया जा सके, ये फंक्शन होता है। यानी ये केवल लिविंग टिश्यू के द्वारा ही होगा, जो टिश्यू डेड है उसके द्वारा नहीं होगा। जिस टिश्यू में वेसल्स का ब्लड सर्कुलेशन का वहां पर अभाव होगा वहां नहीं होगा। जहां पर वेसल्स होगी, जहां पर ब्लड सर्कुलेशन होगा, वहां पर इस प्रोटोकॉल का रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अर्थात आप किसी भी इन्फ्लामेशन की तरफ ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाइए, ये पहला मकसद होगा। अगर ब्लड सर्कुलेशन बहुत तेजी के साथ बढ़ने लग गया, आपकी इन्फ्लामेशन की प्रोसेस रिमूव होना शुरू हो जाएगी, आपके वहां पर हीलिंग की टेंडेंसी बढ़ जाएगी। और यही कारण है दोस्तों, रिपेयर और रिजनरेशन इलेक्ट्रोहोम्योपैथ बहुत तेजी के साथ करता है, ठीक है। इसीलिए आपको एक चीज ध्यान रखना है, जब कभी भी कहीं पर टिश्यू का डैमेज हुआ, इन्फ्लामेशन हुआ, इन्फेक्शन हुआ, वहां पर तेजी के साथ ऑक्सीजन सप्लाई बढ़ाना है, तेजी के साथ आपको वहां पर रीजनरेशन के प्रोसेस बढ़ाना है। तो याद रखिएगा, इसीलिए एब्सेस हो पी वन का बहुत बड़ा रोल है, कहीं भी इन्फ्लामेशन हो पी टू का बहुत बड़ा रोल है। क्यों? क्योंकि P two is a tissue remedy, आपने पढ़ा है दोस्तों, ठीक है। इसीलिए मैं पी टू को एंटी कैंसरस रेमेडी कहता हूं, ठीक है। और इसीलिए हमारे सीनियरों ने कहा है कि पी टू को जितना नेगेटिव डाला जाए, क्योंकि आज के समय में ये देखा जा रहा है कि जितना भी कैंसर का कैरेक्टर होता है ट्यूबरकुलोसिस का बिगड़ा हुआ रूप होता है, और उसी के लेवल पर उसके रूप में जो रिजल्ट आता है वही कैरेक्टर यहाँ पे लगभग सेम मिलते जुलते हैं। इसीलिए जब पी टू टू हंड्रेड में पी टू टू हंड्रेड में ट्यूबरकुलोसिस का सबसे रामबाण प्रोटोकॉल है। तो यहाँ पर जब आप P2 को नेगेटिव में दोगे तो P2 negative में टिश्यू रेमेडी के रूप में काम करेगा, और जब उसको when one वर वन इनके साथ ऐड कर दोगे तो कितना डीप में काम करेगा ये आपको पता होता है। इसीलिए दोस्तों बहुत ही ब्रिलियंट फ्रेमवर्क तैयार करता है और यही कारण है इसका रिजल्ट भी इन्फ्लामेशन में टॉप क्लास होता है। दोस्तों आपको केवल जानना है कि टिश्यू रिपेयर, आपको मैं दो चीज केवल बता दूं, उसके बाद क्लोज करते हैं, फिर कल देखेंगे। केवल दो चीज देखिए कि रीजनरेशन क्या है, रिपेयर क्या है। जब इन्फ्लामेशन हो रहा है आपकी बॉडी उसको रीजनरेट कर रही है कि रिपेयर कर रही है, आप क्या करा सकते हो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप अगर रीजनरेशन कराना है कोई दिक्कत नहीं, आप रिपेयर कराना कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। जब रीजनरेशन कराते हो तो हीलिंग, जो हीलिंग वहां पर कंडीशन होगी, जो वहां पर अनडैमेज स्पेशलाइज्ड सेल्स जो सराउंडिंग केयर रहती है दोस्तों, उसका प्रोलिफरेशन बहुत तेजी से होना शुरू करता है और यही इलेक्ट्रोहोम्योपैथ कराता है, ठीक है। जो टिश्यू डैमेज हुआ उसके आसपास की जितनी भी सेल्स है, जो जर्म सेल्स है, जहां से सेल्स का प्रोलिफरेशन होता है, आपको पता है हर सेल वहां पर मल्टीप्लिकेशन होता है, कभी माइटोसिस कभी मियोसिस, हर जगह अलग-अलग होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो इलेक्ट्रोहोम्योपैथ की मेडिसिन है बहुत तेजी से सेल्स का प्रोलिफरेशन कराती है और उसी प्रोलिफरेशन के कारण टिपिकली वहां पर हीलिंग डेवलप होता है। इसीलिए इसके परिणाम स्वरूप ओरिजिनल टिश्यू का कंप्लीट रिस्टोरेशन होना रीजनरेशन कहलाता है। याद रखिएगा, इसी के परिणाम स्वरूप ओरिजिनल टिश्यू का कंप्लीट वहां पर रिस्टोरेशन होना रीजनरेशन कहलाता है। इसलिए आपको मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था कुछ टिश्यूज होते हैं जो कभी भी वहां पर रीजनरेट नहीं होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन मोस्टली डिसीज में, मोस्टली टिश्यूज के लेवल पर इलेक्ट्रोहोम्योपैथ रेमेडीज डायरेक्टली रीजनरेट कराती है दोस्तों, ठीक है। प्रूफ करके बताऊंगा आपको, डिसीज के लेवल पर बताऊंगा। आप जब यूज करेंगे 16 महीने में आप ही लोग प्रूफ कर देंगे, हाँ सर आपने कहा था इन्फ्लामेशन में रीजनरेशन हम करा सकते हैं, कैसे करा सकते हैं, आप लोग कराएंगे, प्रोटोकॉल मैं बताऊंगा दोस्तों। दूसरी बात, जब रिपेयर होगा ग्रेनुलेशन टिश्यू, ठीक है, यहां पर हीलिंग ग्रेनुलेशन टिश्यू के फॉर्मेशन के द्वारा होता है, सेम ग्रेनुलेशन टिश्यू फॉर्म होगा। और जब ग्रेनुलेशन टिश्यू फॉर्म होगा तो डेफिनेटली आपको पता है कि वहां पर सेंटर में ब्लड सर्कुलेशन नहीं जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, पूरी फाइब्रोसिस, फाइबर बन जाएंगे, जोड़ दिया जाएगा एक दूसरे से, खत्म, ठीक है। यहां पर स्कार टिश्यू या फाइब्रोसिस के कारण होता है दोस्तों रिपेयर, ठीक है। यहां पर फाइब्रोसिस होगा या स्कार टिश्यू, आप देखो स्कैब बन जाता है और स्कैब बनने के बाद जब वो रिमूव होता है तो बिल्कुल फाइब्रोसिस हो जाता है, ठीक है। ये रिपेयर, ये आपका रीजनरेशन कैसे होता है, ये हम लोग कल का चैप्टर है, कल हम देखेंगे दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो ये था आज का हमारा टॉपिक्स। उम्मीद है आप लोगों को ये चीजें, छोटी-छोटी चीजें हैं लेकिन इंपॉर्टेंट चीजें हैं, समझ में आ गई होगी दोस्तों।
धन्यवाद सर।
जी जी गिरीश सर,
धन्यवाद सर, बहुत बढ़िया था क्लास तो।
जी thank you sir,
Good morning.
Good morning.
सर सी फोर और एस इलेवन के एक साथ देना है कि अलग अलग
जी। दोनों साथ, दोनों इक्वल दोनों इक्वल मिला के देना है।
सी फोर और एस इलेवन को एक अच्छा ठीक सर ओके।
आप दोनों इक्वल अलग अलग दोगे तो दोनों अलग अलग काम करेंगे। एस इलेवन आपके कहाँ चली जाएगी? मोटर न्यूरॉन पे काम करना शुरू कर देगी, ठीक है?
हम्म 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 हम्म
आप जब मिला के दोगे तो बोन की तरफ़ चली जाएगी,
हम्म, ठीक है।
ठीक है? जी।
Okay.
Sir C four S eleven कितने ड्रॉप लेनी है? दस दस ड्रॉप लेनी
सर, दोनों को इक्वल क्वांटिटी में मिलाना है ग्लोबल्स में।
नहीं पेशेंट पेशेंट को दस दस ड्रॉप लेनी है दिन में तीन बार?
सर ड्रॉप नहीं, ग्लोबल्स में दीजिए, दस दस ग्लोबल्स दे दीजिए, पाँच पाँच दे दीजिए, बच्चा हो तो पाँच, बड़ा हो तो दस ग्लोबल्स।
ग्लोबल्स में देनी है। Okay sir.
अ, सर यानी अपना मेडिसिन अगर किसी को सूट कर दी तो उसमें अपन डाइल्यूशन भी चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू हेलो सर
आयन की पावर बढ़ा दी।
किस कंडीशन में?
जैसे कोई मेडिसिन अपने पेशेंट को सूट कर दी उससे उसको रिस्पांस आया तो अपन डाइल्यूशन भी चेंज कर सकते हैं और ड्रॉप भी चेंज कर सकते हैं।
हाँ। हाँ।
दोनों में से कोई एक अपन चूज कर सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते हो आप। वही मेडिसिन देकर उसका डोज बढ़ा दो आप, ठीक है?
अच्छा ठीक है वो
अगर बहुत अच्छा रिज़ल्ट आया आपको 25 30 परसेंट ठीक हो गया है, वही मेडिसिन रिपीट करो, उसका डोज बढ़ा दो, दस की जगह पंद्रह, ठीक है? और पॉजिटिव आएगा। अगर वही डोज सुटेबल है तो सेकंड मंथ में ही क्लियर हो जाएगा कि हम इसी डोज से इसको दो या तीन महीने में ठीक कर देंगे। लेकिन अगर उसका रिज़ल्ट सेकंड टाइम देने के बाद पेशेंट बोलता है कि साहब थोड़ा कम हो गया, आप उसको नेगेटिव कर दो, ठीक है? हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट आएगा आपको।
Okay thank you sir.
Ji.
Good morning sir.
Ji Rakesh sir.
Sir एक प्रॉब्लम ही आ रहा था जैसे एग्जांपल अपन ने एक ऑर्गन के फ़ंक्शंस में थ्रॉट का लिया था सर।
हाँ।
सर एक पेशेंट को जैसा अपन S two C thirteen one one A three B G देते हैं तो उसका ये होता है कि नोज़ पे नोज़ पे हेड पे और आईज पे एकदम थ्रोम्बिंग पेन आता है सर रिपीट।
हाँ।
अपन ये जैसे ही प्रोटोकॉल देते हैं उसको नेगेटिव में या पॉजिटिव में जैसा भी दिया उसको निगलने में तकलीफ़ है एक्चुअली में।
हाँ। एक्चुअल में निगलने में तकलीफ़ है तो आप वेगस नर्व को ध्यान करो। ये सारे सिस्टम जो बताए वेगस नर्व से कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है?
जी सर।
कुछ नहीं करो, एस इलेवन वन थाउज़ेंड दो और मुझे बताओ, ठीक है? डेली दो आप, पंद्रह दिन तक डेली दो आप, टेन ड्रॉप मॉर्निंग में डेली दो आप, और पंद्रह दिन बाद बताओ।
जी
और एक्सटर्नल केवल अप्लाई करो एस टू सी थर्टीन, ठीक है? S two C thirteen F two G या डब्ल्यू या आर ई, ठीक है? अगर पेन हो रहा तो आर ई का अप्लाई करो आप, ठीक है? ये कंटिन्यू करो आप केवल पंद्रह दिन, और पंद्रह दिन बाद बता देना मेरे को।
जी सर। जी सर कुछ खा भी नहीं पा रहा वो पेशेंट।
सर उसको मोटर न्यूरॉन डिसीज है, वेगस नर्व से जुड़ा हुआ है ना,
जी जी।
जी सर।
आपको ध्यान हो तो मैंने आपको स्टार्टिंग पीरियड में भी एक
बिल, बिल्कुल बिल्कुल सर बैंगलोर में ही बताया था आपने।
हाँ आपको मैंने कंडीशन बताई थी, अगर आपको आ, मैं थोड़ा सा बता दूँ तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। जब हमने वहाँ पर डिस्कशन किया था तो बहुत सारी चीजों को हमने समझा था और उस कंडीशन में हमने क्लियरली इंडिकेट करा था कि जब keloid जैसी कंडीशन डेवलप होती है, ठीक है ना, तब भी मैंने आपको बताया था कि जब keloid जैसी कंडीशन डेवलप होती है तब बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं कि नर्व का इंडिकेशन वहाँ सबसे पहले आपको देखने को मिलता है।
जी। जी। जी।
जैसे आप देखो पेशेंट नॉर्मल है, है ना, बेचैनी महसूस कर रहा है, ठीक है, इंसोम्निया यानी वो नींद की गोली खाने की आदत डालता है, लेकिन क्यों?
जी।
इसलिए डालता है कि जब उसको कॉन्स्टिपेशन डेवलप हुआ, धीरे धीरे एसिड बढ़ गया, ठीक है, एंटासिड लेना लगा, एंटासिड लेने लेने के बाद में धीरे धीरे क्या हुआ, गैसेस बढ़ने लग गई, गैसेस बढ़ने के बाद में क्या हुआ कि गैसेस ऊपर की तरफ गई, देखो हेड के रीजन में अफेक्टेड किया, हेडेक होने लग गया, ठीक है। आप जब सारी टेस्ट कराते हो पता चलता सब नॉर्मल है, ठीक है। जब आप देखते हो उसको बेचैनी होने लगती है, उसका मन में कीड़ा हो जाता है कि मुझे कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, धीरे धीरे बेचैनी होने लगती है, देखो इंसोम्निया आ जाता, ठीक है, इंसोम्निया आता है और वो घर कर जाता है कि इसको नींद नहीं आ रही, प्रॉब्लम है। सेम कंडीशन यहाँ पर है कि अगर गले में इन्फेक्शन हो रही है और उसका कहीं ना कहीं लेवल इंटेस्टाइन से जुड़ा है तो इंटेस्टाइन में भी वेगस नर्व है। आप ऊपर आइए, हार्ट, हार्ट में भी वेगस नर्व का सप्लाई है, ऊपर आइए आपका इसोफेगस वाला एरिया, वहां भी वेगस नर्व का सप्लाई है।
जी सर।
आप यहाँ पर आइए, यहाँ भी वेगस नर्व, हेड पे जाइए, हेड पे वेगस नर्व।
जी।
अगर आपको निगलने में प्रॉब्लम आ रही, कई पेशेंट ऐसे आते हैं बोलते हैं हमको पानी में निगलने में प्रॉब्लम आ रही, लेकिन सॉलिड खाने में कोई दिक्कत नहीं है।
जी जी।
ये सीधा इंडिकेट करता है कि वेगस नर्व अफेक्ट है।
जी।
आपने जो केसेस का डिस्कस किया ये सीधा वेगस नर्व है, आप डायरेक्ट एस इलेवन का वन थाउजेंड दे दो, ठीक है
जी सर। जी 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 सर।
जी,
सर और एक चीज पूछा था, जैसे कोई पुराना फ्रैक्चर का केस हो उसमें भी S eleven C four two hundred दे सकते हैं क्या सर?
बिल्कुल hundred hundred percent hundred percent दे सकते हैं आप,
जी सर, thank you sir.
है ना जी।
हेलो सर, पाइल्स में एस वन थर्टीन और एस लास्ट थर्टीन पर क्या डोज देंगे अपन sir?
जी Sir, ten ten drop three times मैंने क्लियरली बताया है ग्रुप में।
हाँ, thank you sir.
Hello नमस्कार सर।
जी वीरभान सर,
सर जो परसों प्रोटोकॉल पूछा था पॉइजन के केस के लिए सर, उसको काफी बेटर रिजल्ट मिल रहा है अपन।
ठीक है, बहुत बधाई
अभी भी हॉस्पिटल इमरजेंसी में एडमिट है, वो अपना मित्र है जिस डॉक्टर के पास गई हुई है, उसने मैंने तीन ड्रॉप्स भेजे थे सर अपने, जैसे लिम्फो बूस्टर में S five C thirteen P one blue डाला था, गैंग्रेन फोर्ट में सी फिफ्टीन सेकंड में, और एस
जी। सर गैंग्रीनाल फोर्ट में कभी कोई मेडिसिन एड नहीं होती, याद रखना आप।
अच्छा सर एस सिक्स
एड्रिनल फोर्ट में कभी कुछ नहीं डालना, ठीक है।
अच्छा थर्ड प्रोटोकॉल था S six C six yellow blue और सी सी सेवनटीन की इसकी पांच बूंद डाली थी सर। सीधी टंग से डलवा रहा हूँ, चार चार बार सीधी टंग से दे रहे हैं सर।
सी सेवन जी बहुत
बिल्कुल मतलब लिम्फो बूस्टर से तो उसकी टीएलसी बढ़ी हुई थी, वो भी कंट्रोल हो गई है। नहीं ऐसे पेशेंटों की बहुत कम होती है सर जैसे।
जी बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
हाँ जी सर। और बाकी देखते हैं उसका रिजल्ट तो वैसे तो तीन चार दिन और रखेंगे सर, क्योंकि ग्रामोसोन पॉइजन ही ऐसा होता है ये।
कोई कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना।
हाँ, ठीक ठीक।
ठीक है दोस्तों, हाँ जी।